हेलो दोस्तों, नमस्ते, राधे राधे, सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आज आपके लिए हम जो है VDO Re-exam practice set two लेकर आए हैं। इसमें हमने आपके लिए ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन लिए हुए हैं। यहाँ पे हम बस क्वेश्चन के आंसर को करते हुए चलेंगे, हम किसी भी विकल्प की व्याख्या नहीं करेंगे। विकल्प की व्याख्या करते करते वीडियो बड़ा हो जाता है और आप लोग वीडियो से बोर होकर यहाँ से चले जाते हैं। तो हम उम्मीद करेंगे कि आपको यहाँ से बोरियत ना महसूस हो और इसी वजह से हम आपके लिए सिर्फ क्वेश्चंस के आंसर ही करते चलेंगे। दोस्तों, एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नगरों में कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है? अगरतला, गांधीनगर, जबलपुर, उज्जैन। इसका राइट आंसर है option number B, Gandhinagar. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य मकर रेखा के उत्तर में स्थित है? झारखंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Manipur. Question number तीन, निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Manipur. Question number four, Bharat की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? अरावली, हिमालय, शिवालिक, विंध्य। इसका राइट आंसर है option number A, Aravalli. Question number पाँच, कार्डमम पहाड़ियाँ किन राज्यों की सीमाओं पर स्थित हैं? कर्नाटक एवं तमिलनाडु, कर्नाटक एवं केरल, केरल एवं तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केरल एवं तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर छः, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? नाथुला अरुणाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Arunachal Pradesh, Nathula. ये आपका सुमेलित नहीं है। लिपुलेख उत्तराखंड में है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश में है, पालघाट केरल में है। आप लोग कमेंट करके बताने का कष्ट करेंगे कि नाथुला दर्रा कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में स्थित है। कमेंट करना मत भूलेगा, बताइएगा ज़रूर। Question number seven, Chaurabari glacier कहाँ स्थित है? केदारनाथ मंदिर के दक्षिण में, केदारनाथ मंदिर के पश्चिम में, केदारनाथ मंदिर के उत्तर में, केदारनाथ मंदिर के पूर्व में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, भागीरथी नदी निकलती है गोमुख से, गंगोत्री से, तपोवन से, विष्णुप्रयाग से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोमुख से। क्वेश्चन नंबर नाइन, दामोदर किसकी सहायक नदी है? Ganga, Hooghly, Padma, Subarnarekha. Option number B, Hooghly नदी। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? व्यास, चिनाब, रावी, सतलुज। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Sutlej. Question number ग्यारह, चिल्का झील स्थित है पश्चिम बंगाल में, आंध्र प्रदेश में, उड़ीसा में, तमिलनाडु में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा में। क्वेश्चन नंबर बारह, निम्न में से कौन सुमेलित है? लोनार मध्य प्रदेश, नक्की गुजरात, कोलेरू आंध्र प्रदेश, पुलिकट केरल। इसका राइट आंसर है बारह का C, option number C, Kolleru Andhra Pradesh. Question number तेरह, भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून के प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? दक्षिण से उत्तर, दक्षिण पश्चिम से दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व से दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे कम वार्षिक वर्षा होती है? बेल्लारी, जैसलमेर, जोधपुर, लेह। इसका राइट आंसर है option number four, Leh. Question number पंद्रह, चेरापूंजी कहाँ स्थित है? असम में, मणिपुर में, मेघालय में, मिजोरम में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मेघालय में। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? सुंदरवन पश्चिम बंगाल, भितरकनिका उड़ीसा, पिचवरम तमिलनाडु, वेम्बनाड कर्नाटक। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Vembanad Karnataka. Question number सत्रह, भारत की निम्न मिट्टियों में से कौन बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? जलोढ़ मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी, लाल मिट्टी, रेगुर मिट्टी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रेगुर मिट्टी। क्वेश्चन नंबर अठारह, इस मिट्टी को सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि यह नमी रोक कर रखती है। लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लैटेराइट मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काली मिट्टी।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हरित क्रांति से सर्वाधिक उत्पादन में उत्पादन इनमें से किस खाद्यान्न का हुआ है? तिलहन, गेहूं, गन्ना, दलहन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गेहूं। क्वेश्चन नंबर बीस, सबसे ज़्यादा गेहूं कहाँ पैदा होता है? उत्तर प्रदेश, पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, देश में एग्रो इकोलॉजिकल क्षेत्र कितने हैं? पंद्रह, सत्रह, अठारह, बीस। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बीस। क्वेश्चन नंबर बाईस, हरित क्रांति का से किसका संबंध है? हरित क्रांति से किसका संबंध है? डॉक्टर स्वामीनाथन का, डॉक्टर कुरियन का, सी सुब्रमण्यम का, डॉक्टर अब्दुल कलाम जी का। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, doctor Swaminathan का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान। इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन किया जाता है? Maharashtra, Kerala, Orissa, Karnataka. Option number D, Karnataka. Question number पच्चीस, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त रॉक तंत्र है? कड़प्पा तंत्र, धारवाड़ तंत्र, गोंडवाना तंत्र, विंध्य तंत्र। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धारवाड़ तंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निम्न में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? पश्चिम में, दक्षिण में, उत्तर में, दक्षिण पूर्व में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण पूर्व में। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और अपनी पढ़ाई लिखाई भी अच्छे से करते रहिएगा। वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद।